हेलो बच्चों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रश्नावली 10.1 घातांक और घात के प्रश्न संख्या दो के बारे में, जिसमें हमें कहा गया है सरल कीजिए और उत्तर को धनात्मक घातांक के रूप में व्यक्त कीजिए। इसमें हमें एक से लेके पाँच प्रश्न दिए हैं, जिन्हें हमें सरल करना है और जो उत्तर आएगा उसको धनात्मक घातांक के रूप में लिखना है। धनात्मक घातांक के रूप में लिखने का मतलब समझिएगा कि जो हमारी घात है, वो घात आए, वो प्लस में आनी चाहिए, उस पर माइनस का चिन्ह नहीं रहना चाहिए। इस बात का हमें इसमें विशेष ध्यान रखते हुए सवालों को हल करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमसे कहा गया कि सरल करना है और घातांक को धनात्मक रूप में रखना है। तो हमारा पहला प्रश्न माइनस चार की घात पाँच भाजक माइनस चार की घात आठ। अब इसे जब हम हल करेंगे तो हमने घातांक का एक नियम सीखा है, ए की घात एम भाजक ए की घात एन। मतलब जब आधार समान हो और बीच में भाग का निशान हो तो उसको हल करने का नियम ये है कि आधार तो वही रहता है, लेकिन जो घातें हैं वो घातें घट जाती है, अर्थात घातों को घटा देते हैं। तो ए की घात एम भाजक ए की घात एन बराबर ए की घात एम माइनस एन, ये हमारा यहाँ पर नियम लगेगा और हम इसे लिखेंगे, आधार यही रहेगा और घात हो जाएगी पाँच माइनस आठ। अब जब हम इसे हल करेंगे तो पाँच में से आठ घटाने पर आधार तो यही रहेगा और घात हो जाएगी माइनस तीन। यह हमारा उत्तर यूँ तो हो जाता, लेकिन अब हमसे कह दिया कि धनात्मक घातांक के रूप में रखना है। अब धनात्मक घातांक में रखने के लिए इस माइनस तीन को प्लस में हमें बदलना पड़ेगा। उसके लिए हम इसे क्या करेंगे, व्युत्क्रम में कर देंगे इसे, अभी अंश में उसे हर के रूप में ले जाएँगे तो ये हो जाएगा हमारा एक बटा माइनस चार की घात तीन। देखिए अब हम जब इसे बटे हुए में ले गए तो देखो यहाँ पर मिस्टेक हो गया, इसको वापस लिख देता हूँ। यहाँ पर स्केच पेन फैल गया, माइनस चार की घात यहाँ पर हो जाती है तीन। तो कहने का मतलब क्या हुआ, जब हमने अंश को हर में बदला तो आधार का चिन्ह नहीं बदला, केवल घात का निशान बदला है। तो ये हमारा पहला प्रश्न इसका हो गया। प्रश्न नंबर दो पर चलते हैं। प्रश्न नंबर दो हमसे क्या कह रहा है, प्रश्न नंबर दो में हमसे कहा गया है कि एक बटा दो की घात तीन और पूरे की घात दी हमें दो, ठीक है। तो अब हम इसे हल करते हैं। तो पहली चीज जो हमसे ये कही गई कि यहाँ पर पूरे के ऊपर घात है, तो हम इसे यूँ लिखेंगे कि ये एक की घात भी दो है और दो की घात तीन जो लिखा है इस पूरे की भी घात दो होगी, ठीक है। तो अब हमसे एक की घात दो का मान पूछा गया, तो एक की घात दो का मान तो एक रहता है और उसके बाद दो की घात तीन की घात दो होने पर हम क्या करेंगे, घात पर घात होती है तो घातें गुणा हो जाती है, तो ये हो जाएगी दो की घात तीन गुणा दो। अब हम इसे हल करें तो हमारा हो जाता है एक बटा दो की घात छः। तो अब इसे घातांक रूप में ही लिखना है, तो हम इसे दो की घात छः ही लिखेंगे, यही हमारा क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। चलें क्वेश्चन नंबर थ्री पर। तो क्वेश्चन नंबर तीन हमारा क्या कह रहा है हमसे कि इसमें लिखा है माइनस तीन की घात चार गुणा पाँच की घात पाँच बटा तीन की घात चार। अब यहाँ हमें हल करना है, तो पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, पहले इस कोष्टक को हल करेंगे। तो ये हमारा तीन की घात माइनस तीन की घात चार और यहाँ पर ये घात पूरे पर लगा दें तो ये हो गया हमारा पाँच की घात भी चार बटा तीन की घात भी चार हो गई। अब यहाँ पर हम इसे इस तरह से भी लिख सकते हैं कि ये जो माइनस है इसे माइनस को हम अलग कर दें, इस माइनस को हम अलग कर दें तो ये माइनस एक की घात चार गुणा तीन की घात चार, ठीक है। अब यहाँ पर हम देखें कि पाँच की घात चार बटा तीन की घात चार, तो यहाँ हम इसे काट सकते हैं, तो तीन की घात चार से तीन की घात चार कट जाएगा और यहाँ पर जो एक की घात माइनस चार है उसका मान हमारे पास एक होता है, प्लस का एक, और ये पाँच की घात चार ही हमेशा रहने देते हैं, तो ये हमारा उत्तर हो जाता है पाँच की घात चार उत्तर। अब हमारा प्रश्न संख्या इसमें आता है अगला चार, जिसमें हमसे कहा गया है तीन की घात माइनस सात भाजक तीन की घात माइनस दस पूरे को कोष्टक में रखने के बाद इंटू तीन की घात माइनस पाँच। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन किस तरह से होगा कि सबसे पहले कोष्टक हल करते हैं तो यहाँ पर आधार समान और बीच में भाग का निशान है तो ये क्वेश्चन में हमारा तीन की घात हो जाएगा माइनस सात और माइनस करना है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा दस, कोष्टक बंद गुणा तीन की घात माइनस पाँच। इस तरह से लिखने के बाद हम यहाँ पर इसे लिखेंगे तीन की घात तीन गुणा तीन की घात माइनस पाँच, क्योंकि सात में से माइनस के साथ में से प्लस का तीन घटाएँगे तो प्लस का तीन बचेगा। अब फिर आधार समान है और गुणे में है, आधार समान है और गुणे में है तो घातें इनकी जुड़ जाएगी। तो तीन की घात जो है हमारी तीन प्लस प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये माइनस पाँच हो जाएगा। तो ये हमारा हो जाता है तीन की घात माइनस दो। अब चूंकि हमें ऋणात्मक घात में नहीं रखना है तो हम इसे क्या करेंगे, एक बटा तीन की घात दो, ये हमारा यहाँ पर उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अब हमारा जो अंतिम प्रश्न है इसमें प्रश्न संख्या पाँच, उस पर चलते हैं। दो की घात माइनस तीन इंटू माइनस सात की घात कितनी दी हमें, माइनस का तीन। ठीक है, अब यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर आधार दो है और यहाँ पर आधार सात है, लेकिन इनकी घातें समान है। जब घातें समान हो और आधार अलग-अलग हो और गुणे में हो तो आधार को गुणा कर दिया जाता है और घात वही रह जाती है। समझ में आई बात? तो यहाँ पर हम ये समझ सकते हैं कि ए की घात m गुणा बी की घात m, तो यहाँ पर क्या होगा कि ए गुणा बी की घात m हो जाता है। इस नियम से हम इसको हल कर रहे थे, है ना। तो प्लस माइनस माइनस दो सात चौदह और घात माइनस तीन। फिर वही स्थिति आ गई कि घात ऋणात्मक है, घात हमें धनात्मक चाहिए, तो हम इसे लिख देंगे एक बटा माइनस चौदह की घात तीन, ये हमारा उत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, इसकी दोबारा प्रैक्टिस कीजिएगा। नहीं समझ में आया, कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। Thanks for watching.